Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. अब हम लोग का नया टॉपिक आज से स्टार्ट हो रहा है बेटा, और इस टॉपिक का नाम है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। ये चैप्टर नंबर सिक्स है हमारे एनसीईआरटी का, और इसको हम लोग इन शॉर्ट बोलते हैं A O D, application of derivative. तो अभी तक हमने पढ़ा कि डिफरेंशिएशन क्या होता है, डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि हम डिफरेंशिएशन का यूज़ क्या कर सकते हैं, ओके, एप्लीकेशन क्या है डिफरेंशिएशन के। तो इस चैप्टर में हमको ये चीज़ पढ़ के आनी है। तो देखिए, सबसे पहला एप्लीकेशन जो है डिफरेंशिएशन का और हमारे सिलेबस में जो है, that is rate measurement, that is rate measurement. Okay बेटा, रेट मेजरमेंट। रेट मेजरमेंट का मतलब होता है कि किस रफ्तार के साथ आपका भाव बढ़ रहा है या भाव घट रहा है। तो आप बोलते हैं हिंदी में भाव बदलना। आपने अपने मित्रों को बोला होगा, अक्सर बात करते सुनते सुना होगा आप लोगों ने, क्या बात है यार आजकल तुम्हारे भाव बहुत बढ़ गए हैं, है ना। किसी को भाव घटते तो मैंने नहीं सुना है आज तक, मगर भाव बढ़ते मैंने बहुत सुना है, ऐसे लोग बोलचाल की भाषा में बोलते हैं। इसका मीनिंग क्या होता है? देखिए, जहां पर ये बोला जाए भाव बढ़ गए हैं, तो किसके रिस्पेक्ट में भाव बढ़ गए हैं? जहां पर आपका रिस्पेक्ट अननोन रहता है, तो वहां पर इसका मतलब होता है वहां पे रिस्पेक्ट जो होता है वहां पे टाइम होता है, ठीक है ना। जैसे मैं बोलूंगा कि sanchari आजकल तुम बहुत तेज हो गई हो या बहुत तेज पढ़ रही हो, तो अगर मैं ये बोलूँगी सर तेज किसके रिस्पेक्ट में, अगर मैं कोई रिस्पेक्ट नहीं दे रहा हूं, इसका मतलब है वहां पे टाइम है रिस्पेक्ट। मतलब आप किसी भी चीज की बात कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, है ना। अगर आप जल्दी जल्दी लर्न कर रहे हो, so this is called learning with respect to time, D L by D T. अगर आप जल्दी जल्दी डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल कर रहे हो, so this is displacement with respect to time. तो अब, अब हम इसी चीज को डायग्राम में देखते हैं। जैसे मान लीजिए बेटा कि आप जो है एक तालाब के किनारे किसी हाइट पर आप बैठे हुए हैं, यहाँ पर आप इस तरीके से पैर झुला के बैठे हुए हैं, ठीक है ना। और आपने अपने हाथ से तालाब में एक पत्थर दे मारा, ये तालाब का लेवल है। अब तालाब में आपने हाथ से पत्थर मारा, जैसे ही पत्थर नीचे जाएगा बेटा, यहां पर क्या तैयार होंगी? वेव्स तैयार होंगी। बोलिए यस और नो?
और ये वेव्स लगातार बढ़ती जाएँगी। क्यों बढ़ती जाएँगी? क्योंकि इनकी रेडियस बढ़ती जा रही है और वेव्स बढ़ेंगी तो रेडियस के साथ साथ एरिया भी बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पर रेडियस पहले इसकी यहाँ तक थी, फिर बढ़ के और हो जाएगी, फिर बढ़ के और हो जाएगी, फिर बढ़ के और हो जाएगी। इस तरीके से ये रेडियस बढ़ती जाएगी और ये छल्ले बड़े होते जाएँगे। तो एक चीज आपको गिवन होगी D R by D T, मतलब change of radius with respect to time, ये चीज आपको गिवन रहेगी। ओके, ये आपको गिवन रहेगा। और आपसे क्या बोलेगा कि अगर रेडियस बढ़ रही है तो बताइए क्या ये जो छल्ले हैं इनका एरिया भी तो बढ़ेगा ना। तो आपको कहेगा एरिया किस रेट से बढ़ रहा है, मतलब आपको D A by D T calculate करना पड़ेगा। Okay, D A by D T calculate करना पड़ेगा। तो अगर आपको इसको कह सकता है हाउ फास्ट हाउ स्लो, तो जब भी आपको हाउ फास्ट या हाउ स्लो या हाउ रैपिड इस तरीके के वर्ड हो, समझ जाओ कि यहाँ पे रिस्पेक्ट क्या है, टाइम रिस्पेक्ट है। यहाँ पे टाइम रिस्पेक्ट के सेंस में बात की जा रही है। बोलो क्लियर बेटा? हम्म, चलिए ये क्वेश्चन करते हैं, पहला क्वेश्चन उठाते हैं, उससे आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी। फर्स्ट क्वेश्चन ये है। हम्म, फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ने के पहले एक चीज मैं आपको और बता दूँ। देखिए, एक तो आपने देखा area with respect to time, वो भी ठीक है, बट आप ये देखिए रेडियस भी बदल रही है, तो रेडियस के साथ साथ एरिया भी बदल रहा है। तो आपसे हो सकता है कि किसी क्वेश्चन में D A with respect to D R पूछ ले, तो आपको अच्छे से क्वेश्चन देखना पड़ेगा कि किसके रिस्पेक्ट में पूछा है, टाइम के रिस्पेक्ट में पूछा है कि किसी और वेरिएबल के रिस्पेक्ट में पूछा है। ये आपको क्वेश्चन को अच्छे से वॉच करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, तब आपको पता चलेगा। चलिए आइए देखते हैं हमारे पास सबसे पहला question, find the rate of change of area of circle with respect to its radius. पहला क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी बुक का, find the rate of change of area of a circle with respect to its radius. वाह भाई, मतलब हमको rate of change of area निकालना है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस। तो एरिया का change of rate with respect to आपको रेडियस निकालना है। समझ गए होंगे आप, मतलब आपको एरिया का rate of change with respect to radius, मतलब आपको क्या फाइंड करना है, D A by D R, ये चीज आपको फाइंड करनी है। Rate of change of area with respect to radius, क्योंकि यहाँ पे रिस्पेक्ट टू रेडियस दिया गया है। कब? जब r equal to three centimetre है, रेडियस की वैल्यू जब थ्री सेंटीमीटर दी गई है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो हमें एरिया का रेट ऑफ चेंज निकालना है, तो we know that area हमारे पास कितना होता है, पाई आर स्क्वायर। अब हमको D A by D R find करना है, तो D by D R pi R square, pi constant होता है बाहर आ जाएगा, D by D R of R square, और आर स्क्वायर का डेरिवेशन डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, two R. So your answer will be two pi R. So D A by D R equals to two pi R, मतलब जो डेरिवेटिव आ गया आपका with respect to radius, this is equals to two pi R, ये आपका डेरिवेटिव आ गया। अब क्या कहा गया है, D A by D R, rate of change of area बताना है, कब, जब आर की वैल्यू थ्री सेंटीमीटर है, तो आपको आर की जगह थ्री पुट कर देना है, तो two pi into three, so answer कितना आ जाएगा बेटा, सिक्स पाई। अब यूनिट रख दीजिए, एरिया की यूनिट क्या होगी, सेंटीमीटर स्क्वायर, रेडियस की यूनिट क्या होगी, सेंटीमीटर, तो इसका आंसर आ गया six pi centimetre square per centimetre. Check कर लीजिए, six pi centimetre square per centimetre, ये देखिए ये आंसर हो गया। बोलिए बेटा क्लियर है? ओके, सिमिलरली हाँ
मतलब यूनिट्स को भी
नहीं बेटा यूनिट कैसे डिवाइड, नहीं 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 नहीं, ये रेट ऑफ चेंज है बेटा, ठीक है ना, इसमें डिवाइड नहीं होगा, ये डिवाइड नहीं कर सकते हो, नहीं तो पता नहीं चलेगा कि रेट ऑफ चेंज है। अगर आपने सेंटीमीटर स्क्वायर को सेंटीमीटर में डिवाइड कर दिया, अगर आपने डिवाइड कर दिया तो ये सेंटीमीटर आएगा, और ये किसको रिफ्लेक्ट करेगा, ये तो लेंथ को रिफ्लेक्ट करेगा। तो क्वेश्चन में हमसे लेंथ थोड़ी ना पूछी है, क्वेश्चन में हमसे तो rate of change of area with respect to radius, तो ऊपर एरिया की यूनिट है और नीचे रेडियस की यूनिट है। क्लियर कि नॉट क्लियर? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं कर, हाँ नॉर्मली अन्य जगह पे कर सकते हैं, यहाँ नहीं कर सकते, इस चैप्टर में नहीं कर सकते। क्लियर? हाँ बाकी अन्य चैप्टर में आप कर सकते हो, बिल्कुल करते ही हैं। ओके, तो चलिए देखिए अगला क्वेश्चन फोर सेंटीमीटर पे, तो D A by D R equal to कितना हो जाएगा, एट पाई, क्योंकि वही आ जाएगा टू पाई आर, तो आर की जगह फोर रखेंगे तो आंसर आ जाएगा एट पाई। क्लियर बेटा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ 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 यहाँ पे डायरेक्ट पुट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको पूरा वो टी वगैरह लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना।
हम्म, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है the volume of a cube is increasing at a rate of 8 centimetre cubic per second. तो ये वॉल्यूम के बदलने की रेट दी गई है। Okay, so what is this? It is actually dv by dt. क्या दे रखा है? 8 centimetre cubic per second. How fast is surface area will be increase? आपको निकालना है d A by D T. Surface area कैसे बदलेगा increasing, okay, when the length of an edge is 12 centimetre, जबकि किसी एज की लेंथ जो है वो 12 सेंटीमीटर है। चलिए कैसे करते हैं देखिए। तो सबसे पहले इसके लिए हमको एक क्यूब एज्यूम करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 2 मान लेते हैं, let us we have a cube with variable edges side A या एक्स लो, कोई दिक्कत नहीं उससे। ये देखिए मेरे पास एक क्यूब है और ये क्यूब बड़ा होता ही जा रहा है, मैं बना नहीं सकता हूँ इसको बड़ा होते हुए, बट ये वेरिएबल साइड का है तो इसकी एज को मैंने एक्स मान लिया। ये भी एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी क्या है, एक्स है। तो ये क्यूब है। अब इस ये साइज धीरे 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 इसकी बड़ी होती जाएगी, मतलब हर तरफ से एक्सपेंड होता जाएगा इस तरीके से। यहाँ से भी बड़ा हो जाएगा, यहाँ से भी, हर तरफ से बड़ा हो जाएगा बेटा, इधर से भी बड़ा हो जाएगा, इधर से भी बड़ा हो जाएगा। तो एक नया क्यूब इस तरीके से एक इसके ऊपर बन जाएगा। ठीक है बेटा, समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ?
Yes sir.
तो बेटा ये क्यूब एक्स है, तो किसी मोमेंट पर इसका जो वॉल्यूम होगा, okay, let us we have a cube with its variable side as x, as कितना x, so volume of cube v equal to x cube, <clears throat> ये चीज है। अब देखिए हमको क्वेश्चन में दिया गया है जो rate of change of volume है ये दिया गया है। The volume of a cube increasing, increase कर रहा है at a rate of 8 centimetre cubic per second. तो देखने में ही समझ में आ गया कि ये किसके रिस्पेक्ट में है, टाइम के रिस्पेक्ट में है। मतलब हमको वॉल्यूम का रेट दिया गया है। तो क्या गिवन है हमें, हमें गिवन है, we have given, given dv by dt equals to 8 centimetre cubic per second. बोलो ठीक है बेटा, 8 सेंटीमीटर क्यूबिक पर सेकेंड हमें दिया गया है dv by dt। तो चलिए v equal to x cube है।
sir थोड़ा
हाँ बेटा बोलो।
सर प्लीज रिपीट कर दीजिए एक बार।
बेटा हमें यहाँ पे वॉल्यूम का rate of change, volume increase कर रहा है क्यूब का at a rate of 8 centimetre cubic per second.
Yes sir.
तो हमें dv by D T कितना दिया गया है? Eight centimetre cubic per second. Clear?
Yes sir.
Rate rate of change of volume with respect to time. तो यहाँ से dv by D T निकालता हूँ, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दूँगा। तो dv by d t equal to d by d t of x cube, ये सिखा रखा मैंने। ये हो जाएगा dv by d t equal to क्या हो जाएगा बेटा ये d by d x, x का cube and d t by sorry d x by d t. पता है आपको ना?
Yes sir.
D x by d t. अब यहाँ पे again d v by d t equal to three x square into d x by d t. D v by d t की वैल्यू कितनी दी गई है? एट दी गई है। Okay, d v by d t की वैल्यू जो है एट दी गई है। Eight equal to three x square d x by d t. ठीक है, eight equal to three x square x d x by d t. तो यहाँ से d x by d t की वैल्यू निकाल लीजिए। D x by d t is equals to eight upon three x square. बोलो बेटा, यस कि नो?
Yes sir.
हम्म। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है बेटा, देखिए क्वेश्चन में पूछ रहा है how fast is surface area increasing, कितनी तेजी से, मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में सरफेस एरिया पूछ रहा है जिस समय एज 12 सेंटीमीटर, मतलब x equal to 12 centimetre है। तो हमसे rate of change of surface area पूछ रहा है। ओके, सो we know, क्या जानते हैं हम कि surface area of cone S equal to कितना हो जाएगा बेटा, सिक्स एक्स स्क्वायर। ए अगर मैं साइड लेता तो सिक्स ए स्क्वायर होता, बट अब एक्स ले लिया तो एक्स को चलने दो। तो सरफेस एरिया ऑफ कोन कितना हो जाएगा बेटा, सिक्स ए स्क्वायर होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
अब हमको पूछ रहा है कि सरफेस एरिया किस रफ्तार से बदल रहा है, means D S by D T आपसे पूछ रहा है। तो D S by D T equals to D by D T of six x square. So six constant है, d by d t of x square, six constant बाहर आ जाएगा, ये डी बाई डी एक्स हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा और d x by d t. Clear बेटा? तो ये हो गया six X square का हो जाएगा टू एक्स और d x by d t ये आ गया।
Yes sir.
तो सिक्स इंटू टू कितना हो गया, ट्वेल्व एक्स। और d x by d t की वैल्यू आपने अभी निकाली ऊपर से, कितनी है, eight upon three x square. बोली है कि नहीं है?
Yes sir.
तो यहाँ पर हम d x by d t की वैल्यू पुट कर देते हैं eight upon three x square, eight upon three x square. एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो जाएगा, तीन से चार बार ट्वेल्व चला जाएगा, तो कितना हो गया थर्टी टू अपॉन एक्स। क्या आ गया ये d A by d t. अब क्वेश्चन ने कहा है एरिया का रेट ऑफ चेंज निकालना है, जिस समय x कितने सेंटीमीटर है, ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो हमको यहाँ पे x की वैल्यू ट्वेल्व रखनी पड़ेगी। हम्म, तो लिखना ऐसे चाहिए d A by D T rate of change of area, कब डैश लगा के x equal to twelve centimetre पे, तो थर्टी टू बाई ट्वेल्व, काटा कुटी कर दीजिए, दो से छः बार बारह और दो से कितने बार सोलह बार, फिर दो से एट टाइम्स जाएगा और थ्री टाइम्स जाएगा, तो आंसर कितना आ गया एट बाई थ्री। अब बेटा आपको यूनिट बतानी है, तो ऊपर एरिया बैठा है, बताइए sanchari एरिया की यूनिट क्या होगी, सेंटीमीटर स्क्वायर, और टाइम की यूनिट क्या होगी बेटा, Per second.
Centimetre square upon second.
So correct answer eight by three centimetre square per second. Clear?
Yes sir.
हम्म, तो आंसर आ गया eight by three centimetre square per second is the correct answer. ठीक है, चेक करते हैं eight by three centimetre square per second, तो ये देखिए बिल्कुल सही, eight by three centimetre square per second is the correct answer. Done बेटा।
Yes sir.
हम्म, तो ये हमारा पहला टॉपिक है रेट मेजरमेंट का, और सारे क्वेश्चन बेटा रेट मेजरमेंट के हमको इसी प्रकार से करने हैं, ठीक है ना। चलिए देखिए एक बढ़िया अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर टेन, इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर टेन है। कैसे करते हैं देखिए इसको। क्वेश्चन क्या लिखा है, a ladder five metre long is leaning against a wall. तो एक दीवार है, उस पे एक लेडर जो है लीन करके झुकी हुई रखी हुई है। क्वेश्चन नंबर टेन, ये एक लेडर है, ये दीवार है और एक जमीन है, इस पे एक लेडर रखी हुई है, ठीक है, यस। ये दो एक्सेस हैं, यहाँ पे इसको आप एक्स एक्सेस ले सकते हो, इसको आप वाई एक्सेस ले सकते हो। तो अब ये डिस्टेंस जो है लेडर की, यहाँ से ये आगे की तरफ धीरे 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 लेडर खिसकेगी, मतलब ऐसे हाल होंगे कि ये लेडर का ये वाला हिस्सा जो है ये घिसट करके नीचे आएगा, और अगर ये नीचे आएगा तो ये वाला हिस्सा बढ़ करके आगे जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि लेडर किसी सिचुएशन में ऐसे भी पहुँच सकती है। तो इस वाले दूरी को किसी इंस्टेंट पर आप x मान लीजिए, और ये वाली जो दूरी है किसी इंस्टेंट पर आप क्या मान लीजिए कि y मान लीजिए। बोलिए ठीक है बेटा।
Yes sir.
और ये तो आपको फिक्स है, लैडर आपको फाइव मीटर की दी गई है। A ladder of five metre long leaning against a wall, ठीक है। The bottom of the ladder is pulled along the ground. Bottom जो है लेडर का वो जमीन के अलोंग है, है ना। Away from the wall at a rate pulled along the ground, मतलब इसका बॉटम जो है खींचा चला जा रहा है वो दीवार से दूर की तरफ। कितने रेट से? टू सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो अगर ये डिस्टेंस x है तो ये डिस्टेंस बढ़ रही है किस रेट से? इसको मैं लिख सकता हूँ d x by d t, d x by d t. ये इस रेट से बढ़ा जा रहा है। क्या दे रखा है? टू सेंटीमीटर पर सेकेंड। जी हाँ, सो ये जो है टू सेंटीमीटर पर सेकेंड के रेट से ये इसकी डिस्टेंस लगातार बढ़े जा रही है। और ये बढ़ने के बाद ये जो डिस्टेंस है ये कम हो रही है। किस रेट से कम हो रही है? D y by d t घट रही है। So d y by d t is how much? D y by d t जो है टू सेंटीमीटर पर सेकेंड के रेट से जा रही है। How fast its height on the wall decreasing. Okay okay okay, तो हमें ये कैलकुलेट करना है कि किस रेट से जो इसकी वॉल पर ऊंचाई है, दीवार पर ऊंचाई है, वो कम होगी, किस रेट से कम होगी। ओके, ये हमको कैलकुलेट करना है। और क्या डेटा दिया गया है? When the foot of the ladder is four metre away from the wall, मतलब किस रेट से कम होगी। और एक समय दिया गया है कि जिस समय जो फुट है वो चार मीटर दूरी पे है, तो मतलब जिस समय x की वैल्यू चार है। चलिए वो तो लास्ट वाला पॉइंट है, x की वैल्यू चार। इक्वेशन कैसे बनेगा यहाँ पे देखिए, हमने मान लिया किसी इंस्टेंट पर इसकी दूरी कितनी है, x है, इसकी दूरी y है, तो बाई पाइथागोरस थ्योरम मैं क्या लिख सकता हूँ, x square plus y square equal to five का स्क्वायर। बोलो बेटा ये होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
Okay, x square plus y square equal to five square means x square plus y square equal to twenty five, so y square equals to twenty five minus x square. ये हो गया। मेरे को क्या दिया गया है? D x by d t दिया गया है और मुझे निकालना है d y by d t. So again y square equals to twenty five minus x square, differentiating with respect to time. तो टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दूंगा। So d by d t of y square equals to d by d t of twenty five minus x square. So ये कितना हो जाएगा? Two y d y by d t equals to twenty five का zero minus two x d x by d t.
So d y by d t is equals to minus का two x upon two y and d x by d t. Two से टू कैंसिल कर दीजिए। फाइनली आपके पास में d y by d t आ जाएगा, मतलब उसके बॉटम टॉप के पॉइंट के नीचे जाने की rate d y by d t equal to negative x upon y d x by d t. देखिए यहाँ पर आपको d x by d t पता है, d x by d t two centimetre per second दिया गया है, तो आप यहाँ पे वैल्यू डाल सकते हैं minus x upon y into two, that is equal to minus two x by y. D y by d t है तो वाई की यूनिट क्या है, सॉरी इसको सही लिख दूँ, so this is d y by d t. यहाँ पे वाई की यूनिट क्या है, सेंटीमीटर, और टाइम की यूनिट क्या होती है, सेकेंड। तो d y by d t आ गया मेरे पास minus two x upon y centimetre per second. अब इनका कहना है कि आपको इसकी रेट बतानी है, बट कब, जब x equal to four centimetre है ना, फोर मीटर है कि फोर सेंटीमीटर है, हाँ it is four metre away from the wall. जब आपको x की वैल्यू फोर, अब देखिए पुट करा है सेंटीमीटर और दिया है मीटर, तो ये गलत है बेटा, यहाँ पे सेंटीमीटर ही चलो लेके। तो आपको बताना है कि जब लैडर जो है फोर सेंटीमीटर है अवे फ्रॉम द वॉल, ठीक है ना, जब आपको लैडर जो है वो four centimetre away from the wall है, उस समय किस रेट से जा रहा होगा, तो x की वैल्यू फोर सेंटीमीटर है और हमारे पास एक रिलेशन क्या है, हमें क्या चाहिए है, x तो पुट कर देंगे बट हमको y भी चाहिए है इस मोमेंट पे। तो रिलेशन है मेरे पास x square plus y square equal to twenty five, तो y square equal to twenty five minus x square, x की वैल्यू पुट कर देता हूँ तो y square equals to twenty five, x का स्क्वायर यानी फोर का square sixteen, so y square equals to nine, y equals to under root nine मतलब थ्री।
Three.
बोलो क्लियर बेटा?
Yes sir.
सो वाई की वैल्यू थ्री आ गई। So now d y by d t equals to minus two, x की वैल्यू कितने सेंटीमीटर दी है फोर, और वाई की वैल्यू कितनी दी है three centimetre per second. Answer आ जाएगा माइनस टू फोर जा eight upon three centimetre per second, eight by three centimetre per second, ये आ गया हमारे पास answer. So this is minus eight by three centimetre per second. Negative sign क्या बता रहा है? निगेटिव साइन बता रहा है कि y की वैल्यू कम हो रही है, मतलब डिक्रीज हो रही है, मतलब y जो है ऊपर से नीचे की तरफ जब आएगा y का एंड, ये वाला एंड, तो ये y क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। सो y जब कम होगा तो d by d t क्या आएगा बेटा, निगेटिव आएगा।
Yes sir.
जो चीज़ कम होती है उसका रेट ऑफ चेंज निगेटिव आता है, जो चीज़ बढ़ती है उसका रेट ऑफ चेंज पॉजिटिव आता है। क्लियर कि नॉट क्लियर?
Yes sir.
चलिए, तो ये हो गया हमारा रेट ऑफ चेंज का, रेट मेजरमेंट का एक क्वेश्चन ये और हो गया, ठीक है। ओके गाइस, देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर 14 है। क्या कह रहा है? सैंड इज पोरिंग, है ना, from a pipe, from a pipe, कोई पाइप है उससे रेत को गिराया जा रहा है कुछ इस तरीके से। ये एक आपके पास में पाइप है और इससे आप जो है रेत को गिरा रहे हैं, तो रेत यहाँ से गिर रही है और रेत जब यहाँ से गिरेगी बेटा तो यहाँ पे क्या बनेगी, एक हीप बना रही है यहाँ पे आके, जब गिर करके, ये मान लीजिए ज़मीन है तो यहाँ पे एक हीप टाइप का बना रही है, एक ढेर टाइप का। अब आपको पता है कि यदि आप कुछ ऊपर से गिराएँगे तो नेचुरली है कि इस तरीके का कोन टाइप का शेप बनेगा। बोलो बेटा, बनेगा कि नहीं बनेगा?
Yes sir.
तो ये ऐसा कोन बनेगा, बट इसको हम एक रेगुलर कोन फील करते हैं। ये हमने एक रेगुलर कोन बना दिया है, ठीक है ना। यस,
Yes sir.
ये रेगुलर कोन बन गया है। अब क्या कहना है इनका क्वेश्चन का? Sand is pouring from a pipe at a rate of 12 centimetre cubic per second. तो ये दिख रहा है सेंटीमीटर क्यूबिक क्या होता है, वॉल्यूम होता है, और सेकेंड क्या होता है, टाइम होता है। मतलब रेत के बाहर आने की जो रेट है, जिस रेट से रेत बाहर आएगी उसी रेट से कोन बनेगी। मतलब रेत के बाहर गिरने की रेट और कोन के बनने की रेट सेम होगी। सो कोन के बनने की रेट मतलब rate of change of volume, क्योंकि जो रेत जा रही है पूरे वॉल्यूम में जाएगी। And it is given here, cone के वॉल्यूम चेंज की रेट है 12 सेंटीमीटर क्यूबिक पर सेकेंड की रेट से कोन फॉर्मेशन हो रहा है। So this is given you 12 centimetre cubic per second, ये आपको दे दिया गया है 12 सेंटीमीटर क्यूबिक पर सेकेंड। बोलो बेटा क्लियर है?
Sir ये कंपलसरी है? यस सर, बट सर ये कंपलसरी है कि कौन परफेक्ट बने?
हाँ बेटा, कंपलसरी ही है कोन परफेक्ट बनेगा, और बनता भी कोन परफेक्ट, मतलब रेत अगर डिस्टर्ब नहीं है तो कोन परफेक्ट ही बनेगा, है ना। और वैसे उन लोगों ने बोल दिया है तो हमको ज्यादा सोचना नहीं है।
Yes sir.
The falling sand forms a cone, बात खत्म हो जाती है यहाँ पे, क्योंकि उसने कोन बोल दिया। On the ground such a way that height of the cone is always one sixth of the radius of the base. अब मान लीजिए किसी समय इस कोन की हाइट एच है, हाइट भी बदलेगी लगातार और रेडियस भी बदलेगी लगातार। तो यहाँ पे कह रहा है कि height of the cone, okay, such that height of the cone is always one sixth of the radius, मतलब रेडियस की क्या है, सिक्स पार्ट है। तो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा, सिक्स एच। क्लियर?
Yes sir.
Okay, अब हमसे क्या कह रहा है ये? कह रहा है how fast the height of the sand cone increasing when height is 4 centimetre per second. तो किसके बारे में पूछ रहा? हाइट के इंक्रीज के बारे में। मतलब आपको बोल रहा है D H by D T find करना है, rate of change of height with respect to time आपको फाइंड करना है। ठीक है, चलिए, तो अगर आपके पास let at any moment height of the cone be small h and radius of base be small r, then volume of the cone कितना होता है? वॉल्यूम ऑफ द कोन आपने पढ़ा होगा one by three pi r square h, ये होता है। होता है कि नहीं होता बोल बेटा?
Yes sir.
Volume of the cone equal to one by three pi r square h. Now v equals to, अब यहाँ पे कह रहा है जो कोन है उसकी जो रेडियस है वो हाइट का सिक्स टाइम्स है, because h equal to r by six, तो r equal to six h. तो यहाँ पे पाई आर की जगह रख दूँगा सिक्स एच का whole square into h. So volume equal to one by three pi six का square thirty six H square और multiply by h. So v equals to one by three pi thirty six h cubic. This is volume. ये आपके पास में वॉल्यूम हो गया। इसको काट दीजिए थर्टी सिक्स को ट्वेल्व, मतलब वॉल्यूम ऑफ द कोन आ गया कितना, ट्वेल्व पाई एच क्यूब। ये अपने पास में वॉल्यूम आ गया है। अब अब नई चीज दी गई है कि वॉल्यूम की जो रेट ऑफ चेंज है D V by D T, वो आपको कितनी दे दी गई है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में 12 centimetre cubic per second. So D V by D T equals to 12 दिया है। तो यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ, D by D T, volume कितना है भाई साहब यहाँ पे 12 पाई एच क्यूब है, इक्वल्स टू कितना हो गया 12। तो 12 कांस्टेंट कॉमन आ जाएगा और 12 से 12 कैंसिल हो जाएगा। आप यदि चाहें तो इसको यहाँ ना कैंसिल करें तो आपको ज़्यादा रिलैक्स रहेगा। अगले स्टेप में कैंसिल कर देता हूँ। तो 12 पाई कांस्टेंट है, डी बाई डी टी किसके ऊपर ऑपरेट होगा, एच के ऊपर, बिकॉज एच वेरिएबल है और यहाँ पे 12 है। अब आप 12 से 12 कैंसिल कर सकते हैं। क्लियर बेटा? Now pi, this is D, हाँ ऑब्वियसली बेटा पाई तो twenty two by seven constant ही होता है ना।
Yes sir. Sir pi को भी एज अ कांस्टेंट कंसीडर करते हैं ना? Yes sir. Yes sir.
Now D by D H, H का cube into D H by D T हो जाएगा, इक्वल्स टू कुछ नहीं बचा तो वन बच गया यहाँ पे। तो pi into three h square into D H by D T equals to one. So pi, यहाँ पे D H by D T D H by D T equals to one upon three pi H square. Okay, unit क्या आएगी? सेंटीमीटर पर सेकेंड, बिकॉज सबकी चीज़ें हाइट सेंटीमीटर में होगी और ये सेकेंड में होगा, तो सेंटीमीटर पर सेकेंड आएगा। अब आपको कह रहा है जिस समय हाइट फोर सेंटीमीटर है तब आपको वैल्यू निकालनी है। So D H by D T, D H by D T where कहाँ निकालना है, एच इक्वल टू फोर पे निकालना है, है ना। तो वैल्यू पुट कर दीजिए, वन अपॉन थ्री, पाई की जगह ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, तो सेवन सबसे नीचे ऊपर चला जाएगा, और यहाँ पे है एच का स्क्वायर, तो फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा। सो सेवन सबसे ऊपर, and here three into twenty two into sixteen, तो seven by three into twenty two into sixteen. यदि इसको हम पाई में लेना चाहते हैं तो हमारा आंसर पाई में दे रहा है, तो मैं पाई में ही आंसर ले जाता हूँ, तो ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि आंसर मेरा पाई में है। One upon three into pi था, three pi H square, H square मतलब फोर का स्क्वायर, सो कितना हो जाएगा one upon three pi into sixteen, forty eight pi.
Forty eight pi.
So one upon forty eight pi centimetre per second, ये आंसर होना चाहिए, बिल्कुल सही। One upon forty eight pi centimetre per second इसका आंसर आ रहा है हमारा rate of change of height D H by D T. तो इस रेट से कोन की हाइट जो है बढ़ती जाएगी, जो आपका हीप है ये इस रेट से टाइम के साथ बढ़ता जाएगा। तो बोल रहा है कि बताइए कोन की हाइट किस रेट से इंक्रीज करेगी। So the rate of change of height with respect to time is equals to forty eight pi centimetre per second. I hope it is clear.
Yes sir.
Done. चलिए sanchari, इसके बाद आपको आई थिंक सब बन जाएँगे, है ना।
Yes sir.
हाँ बेटा, मार्जिनल रेवेन्यू जो होता है वो टोटल रेवेन्यू का डिफरेंशिएशन होता है, बस याद रखिएगा। जैसा उसमें सोल्यूशन दिया वैसे उसको सॉल्व कर लीजिए।
Sir रेवेन्यू क्या होता है?
रेवेन्यू मतलब पैसा, टोटल कॉस्ट, रेवेन्यू को ही कॉस्ट बोलते हैं।
Yes sir.
तो कुछ नहीं बेटा, इसको डिफरेंशिएट करके जो एक्स की वैल्यू बोली है मार्जिनल के लिए वो वैल्यू पुट कर देना। जैसे अगले क्वेश्चन में सत्रह आर्टिकल के लिए बोला है तो डिफरेंशिएट करके एक्स की जगह सत्रह रख दो, है ना। फिर उसके अगले क्वेश्चन में देखो एक्स की जगह सेवन बोला है तो डिफरेंशिएट करके एक्स की जगह सेवन रख दो। क्लियर?
Yes sir.
बोलो, बन गया पूरी एक्सरसाइज?
Yes sir.
बहुत अच्छी, ठीक है। ये आपका आ गया।
sanchari देखो मैंने आपको पूरी पीडीएफ भेज दी जो आज मैंने पढ़ाई। बेटा इसी में ऐड होता जा रहा है, हैं?
Yes sir.
जो पुराना है उसी में ऐड होता जा रहा है ये,
Yes sir.
तो आपको एट द एंड मिल जाएगा, ये लास्ट में होगा जो आज पढ़ा है मैंने आपको। इसमें चार टॉपिक है बेटा हमारे मैक्सिमम इसमें इस चैप्टर में। एक टॉपिक हमने आज ख़त्म कर दिया, कल मैं आपका ख़त्म कर दूँगा बेटा इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, ठीक है?
Yes sir.
हम्म। आज आप एग्जाम्पलर और एग्जाम आइडिया से बाकी बचे हुए क्वेश्चन इसके कर लेना लगे हाथों। फिर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग आएगा कल, और उसके बाद आएगा हमारा मैक्सिमम मिनिमा। तीन टॉपिक है बेटा बस। तो कल इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फिनिश कर देंगे, परसों और नरसों में मैक्सिमम मिनिमा दो दिन में फिनिश हो जाएगा ये चैप्टर।
Yes sir.
सबसे टफ इसमें मैक्सिमम मिनिमा ही है, लास्ट टॉपिक, उसमें बनेंगे बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन, ठीक है?
Yes sir.
ये स्कूल में पढ़ी आपने एक्सरसाइज?
Sir नहीं सर, अच्छे से नहीं पढ़ी थी।
जो मतलब समझ में नहीं आई है ना?
Yes sir.
ठीक है, इसमें से एक सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है, कराऊँगा मैं।
Yes sir.
ठीक है sanchari, आप करते रहिए क्वेश्चन, थोड़ी देर में शौर कंटिन्यू करेगा।
Yes sir. Yes sir.
ऋषि।
हे।
Good evening sir.
Good evening sir.
पापा शोर भाई मेरा चेहरा क्यों नहीं दिखाते मुझे?
जाओ यहाँ से गुड़िया पसंद करो।
पानी तो नहीं सुना रहे हो, उसी उसी को ही पढ़ा रहे हो।
सर ये वाली फाइल इसका पेज नंबर 16 पे आ जाओ।
हाँ सर।
ये मैंने टैग कर दिया आपको।
Yes sir.
आ गए?
हाँ सर।
हेडिंग डली है इक्वेशन ऑफ रोटेशनल मोशन, डली है ना?
हाँ सर।
एग्जाम्पल नंबर 12 करो।
Yes sir.
बन रहा है शौर?
हाँ सर, इजी है।
हो गया सर।
हाँ क्या बोले शॉप हो गया।
हाँ सर।
दूसरा बनाओ, पहला वाला मतलब समझ में आ गया ना कैसे अप्लाई करते हैं।
हाँ सर, ये तो समझ ही गया, इजी है सर।
सेकंड वाला बनाओ।
अच्छा सर।
बन रहा है नहीं बन रहा बताओ सेकंड वाला।
देख रहा हूँ सर बन जा रहा है। समझ गया क्या करना।
आरपीएम रेवोल्यूशन पर मिनट को सबसे पहले बेटा उसमें मिनट को 60 में भाग दे दोगे, डिवाइड कर दोगे।
डिवाइड कर दे सिक्सटी से।
हाँ मिनट तो सेकंड में बदल जाएगा, ठीक है।
हाँ सर।
हम्म।
रेवोल्यूशन पर मिनट को सबसे पहले रेवोल्यूशन पर सेकंड में बदला गया है। समझे सर इस बात को?
हाँ हाँ सर कर लिया उसमें तो।
हाँ, क्योंकि जो भी क्वांटिटी होगी वो सेकंड में चलेगी, है ना?
यस यस
तो ये आ गई बेटा इनकी ओरिजिनल फ्रिक्वेंसी। अब आप फॉर्मूला जानते हो ओमेगा इक्वल टू कितना होता है बेटा? Two pi nu, two pi F भी बोलते हैं उसी को।
two pi हाँ सर।
तो टू पाई का मल्टीप्लाई करके किसमें बदल जाएगा ये?
हाँ भाई।
एंगुलर फ्रिक्वेंसी में।
एंगुलर फ्रीक्वेंसी
पहले थी इसकी सिंपल फ्रिक्वेंसी, अब बदल गई कौन सी? एंगुलर फ्रिक्वेंसी, पता है ना?
एंगुलर हाँ सर।
हाँ, अब एंगुलर फ्रिक्वेंसी बदलने के बाद सारी चीज़ें कर लो। कितना आ गया? वन वन फाइव टू रेडियन आ गया।
Yes sir.
अब नंबर ऑफ रेवोल्यूशन निकालना है, तो ये तो फिजिक्स उसमें मैथ में भी पढ़ा अपन ने कि total number Of revolution के लिए एक चक्कर में टू पाई रेडियन होते हैं, है ना?
Yes sir. Yes sir.
तो टोटल नंबर ऑफ रेवोल्यूशन के लिए टू पाई का डिवाइड कर देंगे। नहीं बना?
बस ये सर एक सेकंड कर रहा हूँ।
हाँ
एक सेकंड सर कर रहा हूँ बस एक सेकंड।
करो करो करो,
पापा
तुम जाओ गुड़िया यहाँ से।
पापा ने तो बोला था।
अभी नहीं, अभी मैं क्लास ले लूँ, फिर बात करता हूँ तुमसे।
पापा बाजार क्यों नहीं चलोगे? मुझे मार्कर कलर चाहिए।
कल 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 ले
आप मुझे अपने मार्कर से बोर्ड में क्यों नहीं लिखने देते हो?
कल ले लेना मार्कर कर, अब तुम जाओ।
पापा मुझे अपना मार्कर
शौर बहुत गुस्सा हो रहा है। शौर को जानती हो ना कितना गुस्सा आता है, पता है ना?
हाँ
शौर बहुत गुस्सा, शौर बहुत गुस्सा करता है ना, बहुत गुस्सा हो रहा है।
ठीक।
कह रहा है युवरागी परेशान कर रही सर मेरे को।
पर लेकिन मुझे अपने बोर्ड में मार्कर चलाने क्यों नहीं देते?
नहीं दूँगा चलाने, वो एक मार्कर है, खराब हो जाएगा तो बच्चे की कोचिंग बंद हो जाएगी, इसलिए I am sorry very
एक तो डूडू बना लो
नहीं, नहीं बना सकती।
प्लीज।
अब मैं पीट दूँगा पकड़ के। जा, मैं आ रहा हूँ पढ़ा के, फिर मैं कहानी सुनाऊँगा, सोना मत है। हाँ अभी परेशान मत करो, जाओ। हेलो चेक बन गया श्योर।
हाँ सर बस वो सेकंड वाला कर रहा हूँ इसका।